Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 11। तो ध्यान दीजिएगा, Radha earns 22% of her investment. Radha अपने इन्वेस्टमेंट का 22% अर्न करती है। If she earns rupees 187, यदि वो 187 अर्न करती है, then how much did she invest, तो उसने कितना इन्वेस्ट किया था। तो इन्वेस्टमेंट जो जितना भी कर रही है, वो जितना भी रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करेगी उसका 22% वो अर्न कर रही है। और यहाँ जो अर्निंग दिया हुआ है ना 22% ऑफ हर इन्वेस्टमेंट, मतलब जो भी हर इन्वेस्टमेंट होगा वो हम, हमें तो वही मानना है एक्स रुपीज़। तो 22% ऑफ एक्स जो निकालेंगे यहाँ पर, जो भी अर्निंग आएगी पहले सेंटेंस के अनुसार, वही चीज़ यहाँ दिया हुआ है। कह रहा है कि if she earns rupees one eighty seven, तो अर्निंग यहाँ भी दिया हुआ है, तो 187 के बराबर ही तो होगा ये 22% ऑफ एक्स। और एक्स क्या माने हमने, इन्वेस्टमेंट, जितना वो पैसा लगाई थी कंपनी में या फिर बिजनेस में। So then how much did she invest, कितना इन्वेस्ट किया था, एक्स मैंने मान लिया। अब यहाँ पर इक्वेशन बना लेंगे, हम जानते हैं कि 22% ऑफ एक्स यदि हम निकालेंगे तो अर्निंग उतना ही आएगी जितना यहाँ पर दिया हुआ है, means this must be equal to 187। और यहाँ पे सॉल्व यदि करेंगे हम, मिलेगा 22 upon hundred, of means multiply x is equal to 187। After that transpose करने पर क्या मिलेगा, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर, 187 इंटू हंड्रेड होल अपान 22। यहाँ पर 11 से हम डिवाइड कर सकते हैं, 11 टू जो 22 एंड 11 वन जा 11, 11 से 77 एंड 2 वन जा 2, टू फिफ्टी। ये सेवनटीन फाइव जो होता है 85, सो 850। सो 850 रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट जो है राधा ने किया था, ठीक है। और 850 का जब हम निकालेंगे 22% तो 187 आएगा ही आएगा, ठीक है। आप निकाल कर देख सकते हैं, डेफिनेटली यही आएगा। सो, आपका आंसर जो है ये है, ठीक है। Okay, next question 12। Now question number 12, तो ध्यान दीजिएगा। Rohit deposits 12% of his income in a bank. तो रोहित डिपॉजिट कर देता है 12% ऑफ हिज इनकम, जितना भी उसका इनकम होता है उसका 12% वो डिपॉजिट करता है बैंक में। अब इसके आगे वाले सेंटेंस में क्या किया है कि एक पुरानी बात बोला है। क्या बोला, ही डिपॉजिटेड, उसने डिपॉजिट किया था rupees one thousand four hundred forty in the bank during 1997। तो 1997 में उसने डिपॉजिट किया था। तो वो चाहे 1997 में डिपॉजिट करे, चाहे कभी भी डिपॉजिट करे, सॉरी डिपॉजिट करे, वो एक्चुअली 12% ऑफ हिज इनकम ही तो डिपॉजिट करेगा, चाहे कोई भी ईयर हो, एनी ईयर। तो यहाँ पर वही समझना है। आगे बोला क्या, what was his total income for the year 1997, 1997 में कितना उसका इनकम होगा।
तो देखिए शुरू में जो बोला है कि उसके इनकम का 12 परसेंट वो डिपॉजिट कर रहा है, तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, हम मान लेंगे कि उसका टोटल जो इनकम था वो एक्स रुपीज़ था, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि 12 परसेंट ऑफ एक्स मीन्स उसके इनकम का जो 12 परसेंट निकलेगा वो इक्वल होगा जितना उसने डिपॉजिट किया था 1997 में, क्योंकि वो 1997 हो या 1998 हो या फिर 2000 हो या 2020 हो या 2022 हो या 2025 हो, उसे फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर बोला ही हुआ है कि 12 परसेंट अपने इनकम का वो जमा करता है, तो चाहे कोई भी ईयर होगा वो जमा इतना ही करेगा, ठीक है। तो हमें इतना यदि वो डिपॉजिट करता है 1440, तो यहाँ पर डिपॉजिट का अमाउंट दे दिया है 1440, मीन्स 12 परसेंट ऑफ एक्स दे दिया है। 12 percent of his income is 1440 in in 1997। जैसे कि अब 1997 में इतना डिपॉजिट कर रहा है ना, अब हो सकता है कि 2000 हो तो उसमें 2350 रुपीज़ मतलब जमा करे, मतलब जो इनकम होगी उसकी बढ़ती जाएगी जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, है कि नहीं। खैर ये सब कहानियाँ छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए 12 परसेंट को लिख सकते हैं हम 12 अपॉन हंड्रेड, ऑफ मीन्स होता है multiply x equal to one four four zero. So यहाँ पर एक्स की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, सो एक्स इक्वल टू हो जाएगा one four four zero multiplied by hundred whole upon twelve, ठीक है। ट्वेल्व वन ट्वेल्व एंड ट्वेल्व ट्वेल्व जा वन फोर्टी फोर जीरो, सो यहाँ आ जाएगा हमें one two zero and zero zero, okay. So twelve thousand is his total income in nineteen ninety seven. Nineteen ninety seven में जो उसका इनकम था वो ट्वेल्व थाउजेंड था, ठीक है। तो इस समय चल रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी या ट्वेंटी ट्वेंटी टू, तो इस समय उसका बढ़ गया होगा, तो इस समय जो है वो डिपॉजिट करता होगा कुछ और one four one thousand four hundred forty नहीं बल्कि थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड जो भी वाट एवर कम्स उतना जमा करता होगा, ठीक है। समझ में आ गया मतलब ये क्या क्वेश्चन कर रहा है। तो okay, thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, एक कमेंट जरूर करिए और लगे रहिए। यदि कोई भी डाउट है आपको तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और यदि आप किसी आप किसी एक्सरसाइज का चाहते हैं सोल्यूशन तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिखिए। Thank you so much again, bye.